तो आज मैं आप लोग के साथ एक pocket fm की novel plus audiobook जो की दोनों में available है ठीक है ठीक है अब बात की जाए story की तो कौन सी story है तो जो story का नाम है वो है हुकम राणी साथ ठीक है इसका मैं already पहले भी आप लोग के साथ review जो है वो शेयर कर चुकियों कि भाई कैसा लगा मुझे कैसा नहीं लगा आप लोग की वज़े से मुझे पता चला था कि इसकी novel भी है नी अगर पूरी story के बारे में एक ही बात अगर मुझे बोलनी हो तो एक ही बोलूँगी आप लोग जरूर जाके story को जो है सुनना या फिर पढ़ना इतनी कमाल की है ना जो चीज़े आप लोग को इससे सीखने को मिलेगी ना वो वो अलगी level की होंगी ठीक है बहुत कुछ है इ आप लोगों को यह कहलो की career को लेके हुआ relationship को लेके हुआ family को लेके हुआ और challenges को लेके हुआ हर चीज मतलब एक जो चीज़े होती है ना बहुत पारी की से इसमें clear की गई है और बात की जाए बराबरी की यानि हम कहते हैं कि कुरुश और महीला में जो बराबरी की बात आत change ला सकते हैं या फिर यह कहलो की strategies tactics मतलब business हर तरीके की जीज ना इसमें involved है जो कि perfect story है writer ने इसको बहुत कमाल का लिखा है मतलब मैं तो क्या ही बोलू ना मतलब story के बारे में बट कहां पर बात गरवडा जाती है क्योंकि यह देखो मेरा personal opinion है आप लोगों को भी पता होगा मैं क्या चाहती हूँ मैं यह मेरे अगर खुद की stories मतलब अगर मैं खुद देख रही हूँ ना कोई stories को तो एक ही चीज होती है कि जहां पर भी जो couple है वो अलग हुआ वहाँ मेरा दिल तूट गया और वहां से जो है मैं stories को सुना ना छोड़ देती हूँ ठीक है क्योंकि वो दुबारा मिलते हैं तो देखो होना ही होना है ठीक है अब यहां पर क्या हुआ ना इस story में मैंने इसको 137 और 38 तक मैंने इसको रीड किया ठीक है अब वहां पर क्या हुआ अब कहां तक यह story पहुँची थी कि ना निकिता जो है वो pregnant थी अब इसके बाद क्या हुआ जो कि दी आप फिर से start करना आगे चीज़े चेंज होंगी चेंज होंगी बट सच में मैंना बिल्कुल ऐसा हो गया कि नहीं आ रहा है मैं इसे नहीं होगा मैं नहीं चाहती कि इनके बीच में और इतनी सारी प्रॉब्लम्स होई starting में अब आगे चलके और सदर प्रॉब्लम्स ओ आगे अच्छा होगा बट नहीं ना मैं कितना सबर करूं मैं नहीं कर पाती है चीज़े ना तो वहीं बाली बात है अब देखो एक चीज़ और है वो काशी वाली स्टोरी थी ना आप लोगो ने मुझे बोला मैंने फॉस जनरेशन का आप लोग के साथ जो है वो रिव्यू स्टोरी सेकंड जनरेशन उसको भी पूरा रीड करने के पाद रिव्यू शेयर कर दोंगी बट आगे देखेंगे फिर चीज़े क्यों कि यार मैं बस वह यह आप लोगों ने बोला कि देखो वो जो काशी है वो नहीं मरी है तो यह चीज़े हैं बट आप वापिस आजाते ह नहीं किता कुमारी चिक है और इसमें क्या था मेन क्यरेक्टर जो थे उनका नाम था निकिता और जो की आईएस बनना चाहती थी और जो सेकेंड हैं के उपोजेट उनका नाम है रनविजे संग शेखावत अब क्या सिच्वेशन थी आप लोगों ने पहला जो मेरा रिव्य से रिलेटेड वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दोंगी वहां से जाके स्टोरी को एक बर देख लेना और यहां तक की रिव्यू को भी एक बर देख लेना ताकि आप लोगों को चीज़ें को क्लेयर हो जाएं मैं स्टार्टिंग से तो नहीं बताऊंगी क क्या हुआ था और क्या नहीं हुआ था बठा यह चीज है कि जो है इनकी जबर्दस्ती जो है वह शादी की जाती है और एज ग्रूप मतलब एज गाप इनके बीच में काफी जादा था बट फिर भी जो रनविजें हैं वो सपोर्ट करते हैं उनको और देखो जगा के प्रफाई जाती है वहां पर जिस तरीके की जो लोगों की सोच है उन चीजों के इसाब से फिर भी वो उनको बहुत सपोर्ट करते हैं और वह कहते हैं कि जो तुमारा सपना है उसको पूरा करो और उनकी बहुत अलग मतलब हैं अब रनविजे जो हैं वह भी कोई आम इनसा पिए जो हैं तो इस तरीके से अपने हिसाफ चाहती है तो कैसे ट्रीट किया जाता है यानि कि उनके हास्बन जो है अपनी वाइक्स को जो है वह त्रीट करते हैं मतलब चीजिश है है चीज की तरह मतलब कभी भी उन्हें मारते हैं पीटते हैं और मतलब बहुत सारी चीज़ है हां एक तरीके से टॉर्चर गी तो जो हमारी ने किता है अब वो चाहती है वो चेंज आए तो क्योंकि भाई देखो वह पड़ी लेकी है वह तो चाहेंगे और अन्वीज चीज़ नहीं है नहीं ऐसा कुछ नहीं रहा वो भी अच्छे कासे पढ़े लिखे हैं और सारी चीज़ें हैं तो क्या होता है आगे चलके चीज़े बहुत ही अलग भी होते हैं थोड़े टाइम के लिए ही सही बड़ देखो जो भी है इनके बीच में सिचुएशन जो आती हैं उसे सा चीज़ें बहुत कुछ देखने को मिलता है मैंने आपनों को स्ट्राइग मधि बताया कि क्या-कया चीज़ें तो बहुत सारे क्यारेक्टर से सबका अपना ना में वह रोल है मैं बहुत कर दो रहना है नहीं हरे क्या स्वकस करने पूरी कोशिश की गई है जो कि बहुत अची चीजhole और जो इनोंने सिखाया वो तो सबसे बढ़िया था क्या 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 लेसंज दिये पर आप लोग सिटवेशन देखोगे ना पर situation जो जो चीजे इनों ने उठाई है जो जो मुद्धे हाँ पर बात की गई है जिनके बारे में वो और जिस तरीके से उनका समाधान निकाला गया यानि solution देया गया वो बहुत बढ़िया था ठीक है तो यह एक नई सोच की तरफ जो है ना लेके जा रहे है यह स्टोरी तो इसलिए मुझे स्टोरी बहुत जादा पसंद आई हाँ वह बात आला कि हमें आगे अगर इसको फिर से चालू कर दूर रीड करना बट अभी फिलहाल तो मेरा ऐसा कोई प्लान नहीं है बट चलू कोई बात थी स्टोरी जो थी ना वो सच में बहुत अची थी मैं तो आप लोगों को बोलूंगी स्टोरी जो है वो पूरी अगर आप लोग सुन सकते हो सुरी सुन अहां सुनने के लिए भी तो अवेले बले तो सुन सकते हो तो सुन लो अदर्वाइस जो है वो रीड कर लेना कोई बात नहीं है आप लोगो मिल जाएंगी मैं डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स वगरा जो भी होंगे ना वो प्रोवाइड कर दोंगी तो ऐसे कोई इशू नहीं है हाँ पॉकिट एफम पर बहुत साइं नौवल्स जो है वो रिमूव हो चुकी है तो राइटर से बात करनी पड़ेगी जो के लिए तो यह किया जा सकता है इसके अलावा कोई और आप्शन अविलिबल नहीं है तो मेरा क्या रीजन था इस स्टोरी को छोड़ने के पीछे या आप लोगो को भी पता चलिया होगा कि भई क्या चीज़ें हुई और मैं क्यों जो है इसको आगे रीड नहीं कर रही है या जो भी चीज़ें होती है फिर उनके बीच में में भी क्या मिसंडरस्टाइंडिंग्स होती है या फिर वह अपने सफने सब्सक्राइब अपने जो सपने हैं उसकी तरफ वापिस से चलती है ठीक है क्योंकि उनका एक्जाम था और लास टाइम भी जो वह एक्जाम है नहीं दे पाई थी जस बिकॉज उनकी जो शादी है वह जवरदस्ती हो भी थी ठीक है अब अब जब उनके एक्जाम देने का ताइम आया था तो वह प्रेग्दनसी आ गई थी तो यहां पर फिर भी देखो वह कैसे अड़्जस्ट करती है चीजों को और वह चाहती थी जो यह स्टोरी थी ठीक है तो सबसे बड़ी चीज तो यही थी कि इसका कॉंसेप्ट बिल्कुल डिफरेंट था सबसे बहुत अलग था ना ही हम यह कह सकते थे कि यह कोई ऐसी बिजनसमैन वाली शूई-मूई वाली स्टोरी थी ना ऐसा भी नहीं था इसमें ड्रामा एक्शन स सब कुछ मिलेगा आप लोगों को सिखाया भी जा रहा है बताया भी जा रहा है बहुत कुछ है यार इसमें और किस तरीके से जो है आप लोग को स्टेप्स लेने चाहिए हैं अगर आपकी सिच्विशन ऐसी होती है तो एक तरीके से गाइड भी बहुत अच्छा कर रही है यह स्टोरी तो इसलिए जो है ना यह स्टोरी बहुत अच्छी है बट जहां पर वही है अब मेरे जैसे जो हीरो हीरोईन को साथ ही देखना चाहते हैं और थोड़ा सा भी नहीं चाहते कि बढ़ गड़़ो थोड़ा बहुत मिसंद्रस्टाइडिंग तो चलती है बट गया श्रॉल फाप नहीं चाहते हैं इसलिए यह सोरी बहुत अच्छी जाएगा जरूर रिट कर लीजिए अगर आप टोंगों नहीं सुना है अपड़ा नहीं तो जाके जरूर एक बार मेरे कहने पर एक बार जाकर जरूर ट्राए करना ठीक है और अब देखते है यह तो मेरी थ यह समझ लो स्टोरी को लेकि यह मेरी फाइनल वर्रिंग्स थी जो मैं बोलना चाहती ती स्टोरी को लेके और अब इससे ज़ादा और में स्टोरी को लेकर देखूंग आगे क्या होता है मतलब अगर मैं डिद गरती हूं तो वैसे तो थोड़े कम chances हैं बट कोई बात नि क्योंकि बहुत सारी चीज़ फाइंडिंग में है तो एक स्टोरी पर पूरा फॉकस करना वह पॉसिबल नहीं होता मैं आप लोग को बता रही हूं मैं कितनी सारी novels journal को रीड करती हूं सिरफ और सिरफ यही चीज़े होती है कि उसको मैं continue नहीं कर पाती हूं क्योंकि आप लोग को भी पता है कि फिर मैं अगर एक ही पर रह जाओंगी तो फिर मैं किस फेरेट स्टोरी नौवल मुके फिर आपका में रिव्यू शेर करूं तो आपका मुझे कमेंट करके बता सकते हैं जितनी जदी हो सेगा मैं वीडियो लेकर हाजर हो जाओंगी बाकी जब तक नेक्स वीडियो आती है तब तक लिए बाई और थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो